हे गाइस, इस सीन में ना हमारे Sidnaaz सुबह सुबह उठते हैं और गाना भी बजता है और जैसे ही Sidharth लिविंग एरिया में आता है ना तो देखता है वहाँ पर ट्रॉफी पड़ी है और उसको आगे से पीछे से हर तरीके से उसे देखने लगता है हमारा Sidharth ट्रॉफी को। और फिर इस Sidharth किचन एरिया में दिखाया जाता है कि किचन एरिया में खड़ा है और उसके बाद ये दिखाया जाता है कि सना बाहर आई है रूम से, बेडरूम से बाहर आई है और वो भी उस ट्रॉफ़ी को देख रही है और उससे हाथ भी लगाती है। सना उस ट्रॉफ़ी को हाथ भी लगाती है और वो प्राउड मोमेंट था Sidharth और शहनाज के लिए। वो उस ट्रॉफ़ी को जीतना चाहते थे दोनों। और यहाँ पर दिखाया जाता है कि सोफे पे दोनों बैठे हैं और हमारे Sidnaaz एक दूसरे के साथ बातें कर रहे हैं। और यहाँ पर ना Sidharth ट्रॉफी की तरफ ही देख रहा होता है और पानी भी पी रहा होता है। सना ये देखकर ना ज़ोर ज़ोर से हंसती है और कहती है Sidharth दिमाग लगा रहा है, Sidharth तुझे इमोशनल अटैचमेंट हो गई है उसके साथ। शहनाज Sidharth को बोलती है कि तुझे इमोशनल अटैचमेंट हो गई है ट्रॉफी के साथ। फिर Sidharth ना सना की बातों पर ना हंसता है और सना कहती है अब ये दिमाग लगा रहा है, मैंने क्या क्या गलत किया, क्या क्या सही किया और इस हिसाब से क्या सिस्टम लगा रहा है, ये बहुत गहरा सोच रहा है इस टाइम, ये कहाँ क्या करना चाहिए था, क्या कर लिया। डिफरेंट है ना इस बार की ट्रॉफ़ी, बहुत डिफरेंट है। Sidharth कहता है प्यारी है। और ये सीन यहीं पर ख़त्म हो जाता है। बहुत प्यारा लगा मुझे ये सीन, पर ये छोटा सा सीन होता है, सिर्फ 43 मिनट या 44 मिनट का होता है, उससे ज़्यादा ये सीन नहीं होता। लेकिन Sidnaaz का ये बहुत प्यारा लगा सीन, कैसे शहनाज Sidharth को देखकर हंसती है ना, वो मुझे क्यूट लगा। और Sidharth कैसे सना की बातों पर हंसता है, मुझे वो भी बहुत क्यूट लगा। सो गाइस, आपको ये सीन कैसा लगा? और आप Sidharth और शहनाज के बैठने का तरीका देखो, कैसे एक दूसरे के साथ सुबह सुबह बैठे हैं और कार्टून लग रहे हैं एक दूसरे के साथ बैठते हुए। यहाँ पर मुझे तो दोनों बहुत प्यारे लग रहे हैं। आपको कैसे लग रहे हैं आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you so much for watching my video. Please subscribe to my channel.